हाय एवरीवन फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज हम पी ऑडियो 400 वाट तीनों मॉडल का जो speaker है उसके प्राइस के बारे में जानेंगे, साथ ही साथ उसका रिव्यू करने वाले हैं फ्रेंड। यहाँ आपको बता दें कि पी ऑडियो में 400 वाट में बहुत सारा मॉडल है, जैसे बी एम सीरीज का हो गया बी एम चार सौ बी बी थ्री, दूसरा हो गया जी पंद्रह चार सौ एम, तीसरा हो गया जी पंद्रह चार सौ एम बी, चौथा हो गया आपका जी पंद्रह चार सौ एफ और पाँचवा हो गया फ्रेंड सी पंद्रह चार सौ बी। तो इस प्रकार से कुछ मॉडल है फ्रेंड, जिसमें से मैंने यहाँ सिर्फ तीन speaker को ही ऐड किया है, क्योंकि ये तीनों जो speaker है ये ज़्यादा बिकने वाला speaker है, कस्टमर इन तीनों speaker को ज़्यादा पसंद करता है फ्रेंड। तो इसलिए मैंने इन तीनों speaker को यहाँ ऐड किया है और इसका प्राइस अभी हम जानेंगे फ्रेंड। तो कौन सा है वो speaker, आपको वीडियो में पूरा डिटेल मिलेगा और क्या प्राइस है। अभी प्राइस जो आपको बता दें फ्रेंड, तो वो हमारे मार्केट के हिसाब से आपको प्राइस सुनने को मिलेगा। तो वीडियो में बने रहिए और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके हमें सपोर्ट जरूर कर दीजिए फ्रेंड। तो चलिए बिना लेट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड यहाँ आप देख पा रहे हैं पहला मॉडल है पंद्रह बी एम चार सौ बी वी थ्री, जिसे कि हर कोई जानता है फ्रेंड, बहुत सारे भाई लोग यूज करते हैं, खुद मैं भी यूज करता हूँ। दूसरा मॉडल है जी पंद्रह चार सौ एम, ये भी काफ़ी अच्छा speaker है, इसको मैं भी यूज कर रहा हूँ अभी भी। और तीसरा जो speaker है फ्रेंड वो है सी पंद्रह चार सौ बी, ये challenger series का speaker है। मैंने इस speaker का यूज नहीं किया है, लेकिन फिर भी आपको रिव्यू करके बताएंगे कि कौन सा हमारे लिए बेस्ट है। तो फ्रेंड चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इन तीनों speaker के वाटेज के बारे में। तो यहाँ आपको बताते चलें कि फ्रेंड पंद्रह बी एम चार सौ बी वी थ्री जो है वो चार सौ वाट ए एस पावर में हमें देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ बात करें यहाँ जी पंद्रह चार सौ एम की, तो ये भी speaker हमें चार सौ वाट ए एस पावर में मिल जाता है। और बात करें फ्रेंड यहाँ सी पंद्रह चार सौ बी की, तो ये भी speaker हमें सेम चार सौ वाट ए एस पावर में देखने को मिल जाता है। इससे हमें पता चलता है कि वाटेज में कोई अंतर नहीं है, तीनों का तीनों speaker चार सौ वाट ए एस पावर में मिल जाता है फ्रेंड। चलिए अब बात करते हैं इसके इम्पीडेंस की। तो यहाँ पहला जो speaker है उसका भी इम्पीडेंस एट ओम है, दूसरा speaker है उसका भी इम्पीडेंस एट ओम है और तीसरा जो speaker है फ्रेंड उसका भी इम्पीडेंस एट ओम है। इसका जो इम्पीडेंस भी है फ्रेंड वो तीनों का सेम है। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसके वॉइस कॉइल के साइज के बारे में। फ्रेंड चार सौ वी थ्री में आपको तीन इंच का वॉइस कॉइल देखने को मिल जाता है। उसके साथ बात करें चार सौ एम की, यानी जी पंद्रह चार सौ एम की, तो इसमें भी आपको तीन इंच का वॉइस कॉइल देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ बात करें फ्रेंड challenger series वाले speaker की, तो इसमें भी हमें तीन इंच का वॉइस कॉइल देखने को मिल जाता है फ्रेंड। वॉइस कॉइल का साइज तो तीनों का सेम है, लेकिन इसके वॉइस कॉइल का मटेरियल में तीनों में अंतर है फ्रेंड। तो क्या अंतर है वो आपको हम आगे बताएंगे, क्योंकि मैं यहाँ एडिट करना भूल गया हूँ। तो चलिए फिलहाल में इसके फ्रीक्वेंसी रेंज के बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ बात करें फ्रेंड सबसे पहले वी थ्री के फ्रीक्वेंसी रेंज की, तो आपको यहाँ चालीस से लेकर तीन हज़ार हर्ट्ज तक देखने को मिलेगा, यानी कि इसमें काफ़ी अच्छा आपको बेस भी सुनने को मिल जाएगा और उसके साथ साथ आपको मिड भी काफ़ी अच्छा सुनने को मिलेगा फ्रेंड।
चलिए अब हम जानते हैं अपने दूसरे नंबर पे आने वाला speaker के फ्रीक्वेंसी रेंज के बारे में, जो कि गोरिल्ला सीरीज का speaker है फ्रेंड। तो यहाँ इसमें जो है आपको फ्रीक्वेंसी रेंज 45 से लेकर 3000 हर्ट्ज तक देखने को मिलेगा, यानी कि फ्रेंड आपको इसमें थोड़ा सा मिड ज़्यादा मिलेगा। इसमें गोरिल्ला सीरीज में आपको we three से जो है आपको ज़्यादा मिड गोरिल्ला सीरीज में देखने को मिलेगा, जबकि we three में आपको थोड़ा सा ज़्यादा बेस सुनने को मिलेगा फ्रेंड। तो चलिए अब हम जानते हैं अपने अगले speaker के बारे में, जो कि है challenger series का। तो फ्रेंड challenger series के speaker के फ्रीक्वेंसी रेंज की बात करें तो यहाँ आपको 55 से लेकर 2000 हर्ट्ज तक देखने को मिलेगा। सॉरी फ्रेंड, यहाँ मैंने 3000 हर्ट्ज लिख दिया, लेकिन आप ये याद रखें कि challenger series में आपको 55 से लेकर 2000 हर्ट्ज तक ही फ्रीक्वेंसी रेंज देखने को मिलता है फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ आपको ये पता चल गया होगा कि challenger series में सबसे ज़्यादा आपको मिड मिलने वाला है और सबसे ज़्यादा जो इन तीनों में से बेस्ट मिलेगा फ्रेंड वो होगा we three model का speaker. तो आप यदि मिड के लिए लेना चाहते हैं तो आप सबसे पहले challenger series को लगवाइए, यदि आपको बेस भी चाहिए तो आप we three में जा सकते हैं फ्रेंड। तो चलिए अब हम बात करते हैं और इसके आगे सेंसिटिविटी के बारे में। तो फ्रेंड we three model में जो सेंसिटिविटी है वो 97 डीबी है। बात करें इसके साथ साथ गोरिल्ला सीरीज वाले speaker में 400 एम मॉडल में, तो इसमें जो सेंसिटिविटी है वो 97 डीबी है, यानी सेम ही है। और उसके साथ बात करें फ्रेंड challenger series वाले में, तो इसमें भी जो सेंसिटिविटी है वो सेम देखने को मिलता है फ्रेंड। तो यहाँ हमें पता चल गया कि सेंसिटिविटी में कोई अंतर नहीं है, यानी कि जो speaker का आवाज़ होगा सेम क्वालिटी में आपको सुनने को मिलेगा, सिर्फ बैस और मिड का अंतर होगा यहाँ फ्रेंड, क्योंकि उसका फ्रीक्वेंसी रेंज तीनों का कुछ अलग अलग है। आगे हम बात करते हैं इसके मैग्नेट के वेट के बारे में। तो यहाँ we three का जो मैग्नेट का वेट है फ्रेंड, we three model में आपको उसके मैग्नेट का वेट दो किलो तीन सौ ग्राम देखने को मिलेगा और गोरिल्ला सीरीज वाले में आपको दो किलो तीन सौ ग्राम देखने को मिलेगा, यानी कि सेम ही मिलेगा फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए अब हम जानते हैं अपने challenger series वाले speaker के मैग्नेट के वेट के बारे में। तो यहाँ आपको बता दें कि उन दोनों speaker के मैग्नेट के वेट से थोड़ा सा ज़्यादा आपको यहाँ देखने को मिलेगा, जो कि दो किलो सात सौ चालीस ग्राम आपको यहाँ देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो मैग्नेट जो है इसका काफ़ी भारी होगा, यानी कि उन दोनों speaker के मुकाबले से फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए अब हम मेन अंतर के बारे में और जानते हैं, जो कि मैं भूल ही गया था पहले, जो कि है कोयल मटेरियल का। तो फ्रेंड जो सबसे पहला speaker है we three, उसमें आपको एस बी डब्ल्यू वायर मिलेगा कोयल मटेरियल में। दूसरा जो है फ्रेंड उसमें सी सी ए डब्ल्यू वायर मिलेगा और तीसरे में आपको एल्यूमिनियम वायर मिलेगा। ये तीनों कैसे डिटेल में जानेंगे ये क्या होता है तो आपको अगले वीडियो में समझाएंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए फिलहाल हम बात करते हैं इसके मैग्नेट टाइप का, कि इसका मैग्नेट जो है फ्रेंड वो किस चीज़ से बना होता है। तो आपको यहाँ बता दें कि तीनों का जो मैग्नेट है फ्रेंड वो आपको सेम ही यानी कि फेराइट से ही देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो चलिए अब ये तो हो गया इसका मैग्नेट टाइप। अब हम जान लेते हैं इन तीनों speaker का वजन के बारे में। तो फ्रेंड सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ we three model के जो speaker है उसका वेट के बारे में। तो आपको आठ किलो एक सौ ग्राम देखने को मिलेगा। दूसरे नंबर पे बात करें फ्रेंड गोरिल्ला सीरीज वाले speaker के जो मॉडल है उसके वेट के बारे में, तो आपको यहाँ आठ किलो देखने को मिलेगा। और तीसरे नंबर पे जो है फ्रेंड challenger series वाले speaker, उसका जो वजन है फ्रेंड आपको दस किलो एक सौ ग्राम देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ जो तीनों मॉडल का speaker है उनमें से जो सबसे ज़्यादा भारी होगा वो होगा challenger series वाला speaker. तो चलिए अब हम जानते हैं इसके लेटेस्ट प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड यहाँ आपको जो प्राइस में बताने वाला हूँ अभी वो हमारे मार्केट देवघर का प्राइस है फ्रेंड। तो यहाँ जो आपके मार्केट का प्राइस होगा कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा वो 500 से 600 का अंतर हो सकता है फ्रेंड। तो चलिए प्राइस जान लीजिए आप लोग। तो फ्रेंड सबसे पहले आप लोग we three model वाला speaker का प्राइस देखिए, जो कि आपको 6800 में हमारे यहाँ मिल जाएगा फ्रेंड। अब आपके मार्केट में भी बस इतना ही होगा, कुछ अंतर हो सकता है जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया। तो दूसरे नंबर पे जो हम बात करने वाले हैं फ्रेंड वो है गोरिल्ला सीरीज वाले speaker के प्राइस के बारे में। तो ये जो speaker है फ्रेंड इसका प्राइस आपको लगभग छियासठ सौ यानी कि we three model वाले speaker से थोड़ा सा कम आपको यहाँ देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो फिर आपको सेम ही देखने को मिलेगा फ्रेंड, दोनों में कुछ अंतर नहीं है फ्रेंड, बस फ्रीक्वेंसी का थोड़ा सा अंतर है, एक मिड के लिए है तो एक बेस के लिए है फ्रेंड। तो चलिए अब हम जानते हैं अपने तीसरे नंबर का speaker जो कि challenger series वाला speaker है। तो फ्रेंड यहाँ आपको बताते चलें कि challenger series का जो speaker है उसका प्राइस आपको थोड़ा सा ज़्यादा इन दोनों speaker से लगेगा फ्रेंड, क्योंकि challenger series का speaker का प्राइस हमेशा ज़्यादा रहता है, क्योंकि वो पावरफुल speaker है फ्रेंड, वो मिड के लिए काफ़ी अच्छा speaker है। जैसा कि आप देख पाए फ्रेंड कि इसका मैग्नेट भी ज़्यादा भारी है, इसका वजन जो है speaker का वो भी ज़्यादा है, यानी कि इसका जो प्राइस है फ्रेंड ये, ये जो है आपको थोड़ा सा इससे ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड इसका जो प्राइस है आपको मार्केट में अभी हमारे यहाँ सात हज़ार पाँच सौ लग जाता है। अब आपके मार्केट में भी बस इतना ही होगा, कुछ अंतर तो होगा ही फ्रेंड, क्योंकि हर मार्केट में अलग-अलग प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे होता रहता है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।